विक्की ज्वेन ने अंकिता लोखंडे को किया नैशनल टीवी पर बेईज़त फैंस दे रहे हैं पती से अलग होने की सलहा नमस्कार दोस्तों बॉलिवर्ट समझवार में आप सभी कस्वागत हैं मैं आपके साथ साक्षी गुपता आएए पढ़ते रहें बॉलिवर्ट की कुछ खास ख़बरों के साथ सल्मान खान के famous controversial show Big Boss 17 में इन दिनों काफी हंगामा देखने को मिल रहा है शो में दो wild card contestant मानस वी ममगई और समर्थ जुरेलिया एंट्री मारी है जिसके बाद शो में गहमा गहमी देखने को मिल रही है हाला कि शो में कपल्स के बीच लगातार clash देखने को मिल रहा है विक्की और अंकीता के बीच हो रहे है जगड़े Big Boss में काफी सुर्खिया बटोर रही है Big Boss में आते ही विक्की और अंकीता शादी शुदा रिष्टे की पोल उनकी खुल गई है और शो में विक्की अंकीता का बिलकुल भी सपोर्ट नहीं कर रही है हाली में Big Boss 17 से विक्की जैन और अंकीता लोखंडे का एक वीडियो सामने आया है जिसमें वो अंकीता से कह रहे थे कि जिन्दगी में आज तक तु मुझे कुछ दे तो पाई नहीं है कम से कम दिमाग की शांती तो दे ही सकती है इस वीडियो में विक्की जैन अंकीता लोखंडे को कह रहे है आपकी आदत बहुत धटिया है कुछ तो चेंज कर लो मैंने तुझसे क्या मागा है जिन्दगी में तु मुझे कुछ दे तो पाई नहीं है कम से कम पीस आफ माइन दे दो ऐसा मत करो और मुझसे बात भी मत करो विक बॉस 17 के इस वीडियो पर लोग खुब कमेंट कर रहे हैं और अपनी प्रतिक्रिया दे रहे हैं कमेंट के थुरू विक बॉस 17 में अंकीता लोखंडे के प्रती विक्की जैन का जो बैवारे वो लोगों को बिल्कुल पसंद नहीं आया है के वाल इतना ही नहीं कुछ लोग तो अंकीता को तलाक लेने का भी सजेस्ट कर रही है एक यूजर ने लिका विक्की जिस तरीके से अंकीता से बात कर रहा है वो ऐसा विल्कुल भी डिसर्व नहीं करती तो वही एक दूसरे यूजर ने लिका इन दोनों को अलग हो जाना चाहिए एक और यूजर ने लिका जिन्दिगी में कुछ दे तो पाई नहीं इसके जरी आप कहना कह चाहते हो वह तुम्हारी पत्नी है यार थोड़ा सा सम्मान करो उसकी भवनाओं को समझो और अनाधर करो आप इस पस्ट रूप से उनका अनाधर कर रहे हो ऐसा कमेंट भी उनको किया गया है खेर आप यह सब छोड़िया आप मुझे यह बताईए कि आपने यह वीडियो देखा और या फिर आपनी पूरा मैटर सुना तो आपको क्या लग रहा है कि 20 में गलत है या अंकीता आप कमेंट में जरूर पता है यह बात और भी ऐसी अप्टेट के लिए बॉलविट समचार को सब्सक्राइब करना वीडियो को लाइक शेयर कमेंट करना ना बूले तब तक कि लिए नमस्कार